Hi guys, welcome back, it's Arjun Mittal here, founder and CEO Tax Advisory. आज अपने इस वीडियो में बात करेंगे कि जो मैन्युफैक्चरर होते हैं, जिनकी खुद की फैक्ट्रीज होती हैं, वो अपने लिए FSSAI जो Food Safety and Standard Authority of India issue करती है, उसके लिए लाइसेंस कैसे आप अप्लाई कर सकते हो अपना खुद से घर बैठ के, राइट। सो आज हम <clears throat> FSSAI की वेबसाइट पे आ चुके हैं। अभी ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इस लिंक को ध्यान से देख लीजिए। आप इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट करना है। उसके बाद आपको खुद का स्टेट सेलेक्ट करना है। लेट से आपका स्टेट दिल्ली पड़ता है, राइट। सो दिल्ली पे आके हमारे पास यहाँ पे चार पांच ऑप्शन यहाँ पे नजर आने लगते हैं। चार पांच ऑप्शंस में हमें सेलेक्ट करना है मैन्युफैक्चरर, क्योंकि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग की। मैन्युफैक्चरिंग की <clears throat> जब हम ऑप्शन यहाँ पे देखते हैं तो हमें सबसे पहले ऑप्शन मिलता है डेयरी यूनिट्स। अगर आपका कोई ऐसा काम है जो दूध से रिलेटेड है, मिठाई रिलेटेड है कोई काम, right, milk and milk product से रिलेटेड है, तो आपको डेयरी यूनिट सेलेक्ट करनी है। आ, आपका अगर कोई वेजिटेबल ऑयल्स जैसे सनफ्लावर ऑयल हो गए, रिफाइंड हो गया, ऑलिव ऑयल हो गए, या कई सारे ऑयल्स का अगर कोई आपने एक्सपेलर यूनिट्स लगा रखी हैं या कोई प्रोसेसिंग यूनिट लगा रखी हैं, सो उसको ये वाली कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अगर आपने कोई मीट प्लांट लगा रखा है, मीट प्लांट के लिए आपको थर्ड कैटेगरी स्लॉटरिंग यूनिट्स यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। अगर आपने कोई स्लॉटरिंग यूनिट नहीं लगा रखी बट आपके यहाँ कोई मीट प्रोसेस होता है, आपके यहाँ पैकेजिंग होती है, उसकी क्लीनिंग होती है, राइट, स्टोरिंग होती है, ट्रांसपोर्टेशन आपकी कंपनी करती है, तो उसके लिए मीट प्रोसेसिंग यूनिट्स वाला आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इंडिया की कई सारे जगह पे फिश एंड फिश प्रोडक्ट्स का बहुत ज़्यादा कंजम्पशन होता है, जैसे वेस्ट बंगाल हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, या कहीं भी ऑल ओवर इंडिया अगर आप फिश या फिश रिलेटेड प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, उनकी हैंडलिंग, प्रोसेसिंग, मैन्युफैक्चरिंग का, मैन्युफैक्चरिंग इनका मतलब यहाँ पे कि अगर आप पालन करते हैं मछलियों का, अगर आप पैकिंग, स्टोरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, सो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है यहाँ पे। अगर आप कोई जिम से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट बनाते हो, जैसे कि वे प्रोटीन हो गया, या कोई मेडिकल पर्पस से आपने कोई प्रोटीन बनाया है ना, तो उसके लिए ग्लूकोज एटसेट्रा के लिए ये सेंट्रल लाइसेंस इश्यू होगा और आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। जनरल मैन्युफैक्चरिंग बहुत ही वाइड टर्म है। अगर आ, इन सारे ऑप्शंस में से आपको कोई भी ऑप्शन नजर नहीं आता तो आपको जनरल मैन्युफैक्चरिंग सेलेक्ट करना है। जनरल मैन्युफैक्चरिंग में इन्होंने डेफिनेशन दी है other than dairy unit, vegetable oil processing unit, slaughtering unit, meat processing unit. So इसमें जनरल मैन्युफैक्चरिंग का जो दायरा होता है वो बढ़ जाता है और जनरल मैन्युफैक्चरिंग में आप अगर आपका टर्नओवर 12 लाख से कम है सो आप ये वाला बेसिक रजिस्ट्रेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका 12 लाख से प्लस है आपका टर्नओवर और 2 मिलियन टन पर डे से ज़्यादा की प्रोडक्शन आपकी है तो आप स्टेट लाइसेंस सेलेक्ट कर दे कर सकते हैं, और नहीं तो आप थर्ड लाइसेंस, आप सेंट्रल लाइसेंस सेलेक्ट कर सकते हैं। तीनों लाइसेंस की फीस अलग अलग है। टर्नओवर क्राइटेरिया है 12 लाख बेसिक रजिस्ट्रेशन के लिए, 12 लाख से 20 करोड़ स्टेट लाइसेंस के लिए और 20 करोड़ प्लस के लिए सेंट्रल लाइसेंस आता है। एक्सपोर्ट के लिए भी सेंट्रल लाइसेंस हमारा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके बाद 100% एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट, अगर आप एक्सपोर्टर हैं, एक्सपोर्टर का मैन्युफैक्चरर हैं तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके अलावा substances added to food, proprietary food, ये आपके ऑप्शन मिल जाएंगे। बट I hope कि आपका काम जनरल Manufacturing वाले ऑप्शन से चल जाएगा। अब हम इसका स्टेट लाइसेंस अप्लाई करते हैं। आपके सामने मैं लाइव लाइसेंस करना आपको अप्लाई सिखाऊंगा। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपको इस तरीके की इंफॉर्मेशनल वीडियो रेगुलर बेसिस पे मिलता रहा करेंगी, right. So manufacturer general licence का स्टेट लाइसेंस इन्होंने अपने आप ही ऑप्शन यहाँ पे शो कर दिया। अब अगर मैं यहाँ पे देखूं कि ये क्या और डिटेल्स मेरे को मांग रहे हैं, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे name of the company, organisation, अगर आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, प्रोप्राइटरशिप कंपनी है या व्हाटएवर आपने कोई इनकॉर्पोरेट कर रखी है, अगर आप इंडिविजुअल भी हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं अपना नाम। यहाँ पे आपको एड्रेस वगैरह सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे ये दिखा देगा, आप अपने हिसाब से डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे सारी चीज़ें ये शो करेगा आपको। यहाँ पे आप जीएसटी नंबर मेंशन कर सकते हैं, पैन नंबर, सिन नंबर, जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है वहाँ पे यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। जीएसटी नंबर अगर आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, जो आप जीएसटी गवर्नमेंट फीस पे करोगे उस पर जीएसटी लगता है, उसको आराम से क्लेम कर पाओगे, राइट। सो यहाँ पे अब हमारे पास मैन्युफैक्चरिंग, जनरल Manufacturing का ऑप्शन आ गया, ठीक है। और इसके अलावा हमारे पास सारी चीज़ें हम इस कोड में देखेंगे। सो ये जो कोड है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोड है, आप इसको बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। हमने फर्स्ट पेज पे देखा प्रोडक्शन कैपेसिटी एटलीस्ट 2.2 मिलियन टन से ज़्यादा होनी चाहिए, राइट, एटलीस्ट। सो हम यहाँ पे 2.01 कर देते हैं जो कि ज़्यादा हो जाता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे फूड कैटेगरीज आती हैं। फूड कैटेगरीज में आप क्या-क्या कर सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट अगर आपको सेलेक्ट करने हैं, राइट, सो डेयरी प्रोडक्ट की मेन कैटेगरी ये हो गई। सब कैटेगरी में ये ऑप्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। अब सब कैटेगरी के बाद एक <clears throat> प्रोडक्ट की कैटेगरी भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है, राइट। अगर हम सपोज करो चीज़ की बात करें तो यहाँ पे आपको कई सारे चना, पनीर, यहाँ पे छेड़ा और बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल सकते हैं, राइट। हम इसको डीसेलेक्ट करते हैं, हम आते हैं ऑयल्स पे, राइट। अगर किसी का ऑयल एक्सपेलर है या कोई ऑयल प्रोसेसिंग यूनिट है, वो कोई रिफाइंड वगैरह बना रहा है फ्री फ्रॉम वाटर, तो यहाँ पे आपको refined coconut oil, groundnut oil, sunflower oil, soybean oil, ये सारे मस्टर्ड ऑयल, पाम ऑयल, ये बहुत सारे आपको यहाँ पे अपना ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं ऑयल के अलावा बात करूँ, यहाँ पे आप ऐड प्रोडक्ट कर सकते हो, इसको डीसेलेक्ट करके हम आते हैं आइसिस, शरबत। अगर आप रूह अफ़ज़ा वगैरह बनाते हो या कोई शरबत वगैरह बनाते हो और लस्सीज वगैरह यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, राइट।
फ्रूट्स एंड वेजिटेबल में अगर आप जैम्स बनाते हो, कोई पिकल्स का अचार डालते हो, लेट से आपने फ्रूट सेलेक्ट करके यहाँ पे ये बोलेगा, अगर आप कोई जैम वगैरह बनाते हो या कोई खजूर देखो यहाँ पे, डेट्स, ड्राई फ्रूट्स, अगर इन सब की आपकी यहाँ पे पिकल्स भी आ गया ऑप्शन, जैम्स आ गई आपकी, फ्रूट चीज़ आ गया यहाँ पे, यहाँ पे मैंगो चटनी, मुरब्बा, इस तरीके का अगर आपका बिजनेस है तो यहाँ पे आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। बहुत ही रेलिवेंट पार्ट है, इसको बिल्कुल ध्यान से देखते रहना। आपका भी इसमें कोड अभी तक नहीं आया होगा तो मैं अभी आगे सब सारी चीज़ें कवर कर रहा हूँ, आपको नज़र आ जाएगा। कन्फेक्शनरी में जैसे आपका टॉफ़ी होता है, च्युइंगम होता है, कन्फेक्शनरी यहाँ पे ऑप्शन होते हैं, शुगर बॉइल्ड कन्फेक्शनरी, यहाँ पे स्पाइस बेस्ड माउथ फ्रेशनर जैसे कि पल्स टॉफ़ी होती है, ये उसकी बात कर रहा है, right. Cereals and cereals product में आपका जितना भी आटा होता है, मैदा होती है, पास्ता, सीरियल्स, यहाँ पे प्री कुक्ड जो आते हैं आजकल, सोयाबीन प्रोडक्ट जो आते हैं, लेट से हमारा ब्रेकफास्ट सीरियल्स अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो ये कॉर्नफ्लेक्स वगैरह, ये सारी ओट्स वगैरह सारे ऑप्शन यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बेकरी प्रोडक्ट की बात करें तो ब्रेड एंड अगर आप ब्रेड बात ब्रेड बनाते हो या बन वगैरह बनाते हो तो यहाँ पे हमें ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। बेकरी प्रोडक्ट के बाद meat product, eggs and egg product अगर आप बनाते हो तो आप एग में क्या बनाते हो, फ्रेश एग करते हो, प्रिजर्व्ड एग करते हो, एग बेस्ड डेजर्ट बनाते हो जैसे कि केक हो गया। अब इसने क्या करा, इसने कैटेगरी बता दी आपको कि आपको प्रोप्राइटरी फूड के अंदर डालना है। गाइस ये बहुत ही स्मार्ट पोर्टल है, आप कोई भी ऑप्शन गलत सेलेक्ट करोगे आपको अपने आप ही यहाँ पे गाइड कर देगा कि आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर हम स्वीटनर्स इंक्लूडिंग हनी की बात करते हैं तो यहाँ पे रॉ शुगर हो जाती है, शुगर से रिलेटेड जैसे सिरप्स होते हैं, जैसे मॉकटेल्स बनती हैं उसके अंदर सिरप यूज़ होते हैं तरह तरह के, या हनी यूज़ होता है, राइट। अगर हम बात करें मॉकटेल्स की, सिरप की, तो यहाँ पे आपको ये नॉन स्टैंडर्ड फूड प्रोडक्ट में डालने के लिए बोलता है। Salt, spicy soup and other category में आप salt, herbs, vinegar, mustard, soups, इस तरीके की ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप मस्टर्ड भी करते हो तो ये भी कैटेगरी बदलने के लिए यहाँ पे बोल रहा है। कैटेगरी हमने पहले ही डिस्कस कर ली है, आप पीछे से बैकवर्ड कर सकते हैं वीडियो और कैटेगरी को देख सकते हैं। अगर आप Indian sweets and Indian snacks की बात करते हो तो यहाँ पे भी यहाँ पे आपको मिल जाता है dry fruits, ready to eat fruits and vegetable based snacks यहाँ पे देखने को हमें मिल जाते हैं। सो सपोज करो मेरा एक क्लाइंट है, उसका काम है कि वो आ, जितनी भी इंस्टेंट टी होती हैं, इंस्टेंट कॉफ़ी होती हैं और फ्लेवर टी वगैरह होती हैं, उन सब में डील करता है। सो मैं यहाँ पे आके ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ बेवरेजेस का। यहाँ पे बेवरेज का मैंने ऑप्शन सेलेक्ट करा, उसके बाद यहाँ पे ये मुझे ऑप्शन दिखाएगा नॉन अल्कोहलिक। आजकल नॉन अल्कोहलिक ड्रिंक का बहुत ज़्यादा चलन चल रहा है। शार्क टैंक में बहुत सारे स्टार्टअप्स आते हैं जो नॉन अल्कोहलिक प्रोडक्ट्स में डील कर रहे हैं और बहुत अच्छी सेल वो यहाँ पे अचीव करते हैं। अब हम इंस्टेंट टी की बात करते हैं तो उसके अंदर ग्रीन टी आ जाता है, ग्रीन टी के साथ साथ हमारी फ्लेवर टी भी आ जाता है। इसके बाद टी भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, fruit juices, coffee, instant coffee, instant tea, ये ऑप्शन हम सेलेक्ट करके एक लाइसेंस यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। आ, सारे कोड मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दिए हैं। Whether unit is equipped with एनालिटिकल लैबोरेटरी, ये गाइस बड़ी यूनिट्स के अंदर एक लैबोरेटरी लगती है क्वालिटी चेक के लिए। अगर आपने लगा रखी है तो यस कर दीजिएगा, वरना नो भी कर दीजिएगा। और ये यहाँ पे कह रहा है कि जर्नल मैन्युफैक्चरिंग में ना आपको डिटेल्स ऑफ जर्नल मैन्युफैक्चरिंग का हमने वेरीफाई नहीं करा, तो हम दोबारा से वेरीफाई कर देते हैं। यहाँ पे यहाँ पे बेवरेज हमने सेलेक्ट करा था, नॉन अल्कोहलिक बेवरेज में हमने सपोज करो ग्रीन टी और solid tea, coffee, instant tea यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद हमें काइंड ऑफ बिजनेस में पूछेगा मैन्युफैक्चरर, रीलेबलर, रीपैकर। सो मैन्युफैक्चरर वो होता है जो इनकी सबकी मैन्युफैक्चरिंग करता है फ्रॉम द स्क्रैच, है ना। उसने खेतों में से चाय की पत्ती लेके आ, उसको प्रोसेस किया और प्रोसेस करके एक सॉलिड फॉर्म में इंस्टेंट टी बनाया, उसको हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरर बोलेंगे। रीलेबलर क्या होता है कि मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट उठाया उसने और उसकी मार्केटिंग कर दी, मार्केटिंग करके अपने नाम से मार्केटिंग कर दी, अपने नाम से उसने ट्रेडमार्क ले रखा है और वो तुम्हारा प्रोडक्ट बेच रहा है अपने नाम से, ठीक है। और रीपैकर का क्या मतलब होता है? रीपैकर का मतलब होता है मार्केटिंग में तो वो अपना नाम यूज करेगा, बट उसका जो <clears throat> मैन्युफैक्चरर होगा वो आप ही की कंपनी होगी, ठीक है। सो जब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं अपने प्रोडक्ट सेलेक्ट करने के बाद, यहाँ पे आपसे एप्लीकेंट नेम पूछता है। एप्लीकेंट नेम में आप यहाँ पे अपना डिटेल डाल सकते हो, अपनी ईमेल डाल सकते हो। अपनी ईमेल मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। उसके अलावा ये फ़ोन नंबर आपसे मांगेगा और ओटीपी के थ्रू दोनों चीज़ें वेरीफाई करेगा। अगर आप अपना फ़ोन नंबर भी यहाँ पे डालते हो तो यहाँ पे डाल सकते हो। और उसके अलावा ये आप सेलेक्ट कर लेना कि ये किससे रिलेटेड है, आपका फ़ोन नंबर वगैरह। लॉगिन आईडी इसने अपने आप क्रिएट कर दिया, इसको आप सेव करके रख लीजिए, आगे चल के लॉगिन इसी से ही हो पाएगा आपका। इसके अलावा आपको गाइज इसमें एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा खुद का, वो भी आपको नोट डाउन करके रखना पड़ेगा। वो पासवर्ड आप अपने पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड दोनों चीज़ें नोटेड डाउन करके अपने पास रख लीजिएगा। उसके अलावा हम कैप्शन यहाँ पे डालेंगे तो ये एक ओटीपी हमें मेल या मोबाइल पे सेंड कर देगा। मेल और मोबाइल पे ओटीपी सेम ही आना है। आप किसी का भी आ, मेल या मोबाइल चेक करके अपना दोनों में से ओटीपी यहाँ पे मेंशन करोगे तो ये <clears throat> उसको वेरीफाई कर देगा। एक ही ओटीपी आना है, दोनों जगह ओटीपी अलग-अलग अब नहीं आते इसमें, ठीक है। हमने यहाँ पे चीज़ें वेरीफाई करी, वेरीफाई करने के बाद हमें यहाँ पे देखने को मिल गया कि इसने हमें रजिस्टर कर दिया है और हमारा लॉगिन आईडी पासवर्ड इसने हमें मेल पे लॉगिन तो दे ही दिया है, पासवर्ड आपने नोट डाउन यहाँ पे कर लिया होगा, राइट। सो इसके बाद हमें यहाँ पे दूसरा टर्मिनल देखने को मिल जाता है जिसमें ये हमसे डिटेल में चीज़ें यहाँ पे माँगता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे सो यहाँ पे आपका एड्रेस वगैरह इसने वही उठा लिया जो आपने पहले दिया था। इसके बाद कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस, रजिस्टर्ड एड्रेस आप डिफरेंट भी रख सकते हो। अगर आपका होम जितना भी हेड ऑफिस होता है वो अलग होता है, यूनिट एड्रेस अलग होता है, तो रजिस्टर्ड एड्रेस, कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस आप अलग कर लीजिएगा, नहीं तो आप एक भी रहते रहने दे सकते हैं। टेक्निकली क्वालिफाइड पर्सन से इनका मतलब है गाइज आप एक Manufacturing Unit लिए बैठे हो, अगर आपके पास कोई ऐसा बंदा है जो उन मशीनरीज को जितना भी फूड प्रोडक्ट आपके यहाँ प्रोसेस हो रहा है वो प्रोसेस करना अगर नहीं जानता होगा तो आ, फसाई क्या है। इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न रहता है कि जितना भी एक्सपर्ट्स के आ, <clears throat> मौजूदगी में सारी चीज़ें हों तो ही अच्छा रहता है। सो क्वालिफिकेशन जैसे कि मेडिकल प्रोडक्ट अगर आप बना रहे हो मेडिकल से रिलेटेड, तो जैसे बी फार्मा की क्वालिफिकेशन वो लोग मांगते हैं, बीएससी केमिस्ट्री वो लोग मांग बैठते हैं, राइट। सो ये सब चीज़ें आप देख लीजिएगा और अपने हिसाब से जो भी क्वालिफिकेशन आपके यहाँ अप्लाई होती है वो यहाँ पे आप हाँ, डाल सकते हैं। लेकिन ये आपसे डिग्री की भी फ़ोटो मांग सकते हैं, बीएससी केमिस्ट्री, और उसका हमें photo ID card, Aadhaar card भी यहाँ पे अपलोड करना पड़ता है, जो भी पार्टिकुलर पर्सन आपके पास यहाँ पे अवेलेबल होता है, ठीक है। उसका वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड या passport या पैन कार्ड आप यहाँ पे डाल के फ़ोन नंबर यहाँ पे डाल सकते हो। अगर मैं बात करूँ कि हम यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन डाल सकते हैं, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे person responsible for complying with condition और टेक्निकली क्वालिफाइड पर्सन आप दोनों को सेम रख सकते हो। अगर आप कोई ऑलरेडी कोई लाइसेंस एक्वायर आपने किया हुआ है, कोई कॉमर्शियल लाइसेंस या एक्साइज ड्यूटी का, सेल्स टैक्स का, आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। या जैसे आपका हेड ऑफिस अलग है, उसका फसाई आपने अलग बनवा रखा है, तो यहाँ पे अपना लाइसेंस नंबर मेंशन कर सकते हो। सो Manufacturing स्टेट लाइसेंस का वन ईयर का लाइसेंस का फीस पाँच हज़ार रुपये आपको ये दिखा रहा है, प्लस जीएसटी इसके अंदर ऐड होना ही होना है। यहाँ पे ये डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने को बोल रहा है, ये ऑप्शन हमारे पास से रह गया था। उसके बाद अब आपका मेन जो पार्ट आता है डॉक्यूमेंटेशन का आता है। गाइस FSSAI में दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप बिजनेस कोड क्या डिक्लेयर करते हो अपना और डॉक्यूमेंट्स इसके अंदर हमें क्या क्या अपलोड करने होते हैं। अगर हम मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग में ऑलमोस्ट सारे डॉक्यूमेंट्स अगर आप स्टेट लाइसेंस अप्लाई कर रहे हो या central लाइसेंस अप्लाई कर रहे हो, डॉक्यूमेंट सेम होते हैं, तो ये पार्ट आप ध्यान से देखिएगा। ये सबसे पहले मांग रहे हैं ब्लूप्रिंट लेआउट प्लान। सो जो आपकी Factory Unit का नक्शा होता है, जो ब्लूप्रिंट होता है, राइट, उसको आप यहाँ पे अपलोड कीजिए पीडीएफ में। उसके अंदर आपका जितना भी लेआउट प्लान होना चाहिए, मशीनरी कहाँ पे रखी है, स्टोरेज एरिया कहाँ पे रखा हुआ है, जन, जेनसेट आपका कहाँ रखा हुआ है, ये सब आप उस मैप में मेंशन कर सकते हैं।
इसके अलावा गाइस सेकंड नंबर पे हमारे पास ऑप्शन आता है list of director, partners, proprietor. So अगर आपका प्रोपराइटर है तो आप प्रोपराइटर का जो भी नाम है, उसका रेजिडेंशियल एड्रेस, उसका फोन नंबर, उसकी ईमेल आईडी एक लेटर हेड पे मेंशन करके साइन एंड स्टैम्प करके अपलोड कर सकते हैं। अगर कंपनी है आपकी तो डायरेक्टर की जितने भी डायरेक्टर हैं उन सबका सेम डिटेल, और पार्टनर अगर आपकी एलएलपी है या पार्टनरशिप फर्म है तो उनकी सेम डिटेल आपको यहाँ पे मेंशन करनी होगी। इसके अलावा guys name and list of equipment, अलग-अलग फील्ड के अलग-अलग फूड प्रोसेसिंग की अलग-अलग मशीनरी होती है, इक्विपमेंट्स होते हैं, उनकी क्या-क्या नाम है। जैसे अगर किसी का वाटर प्रोसेसिंग यूनिट है सो उसका, उसके पास आरओ होगा अच्छी खासी कैपेसिटी का, उसका कितनी नंबर आपने इंस्टॉल किया हुआ है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, उसकी हॉर्स पावर कितनी है, आप यहाँ पे दीजिए। इसके अलावा गाइज आपकी ये वाटर टेस्टिंग रिपोर्ट मांगते हैं। वाटर टेस्टिंग रिपोर्ट एक लेबोरेटरी में आप अपना वाटर टेस्ट करा सकते हो, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग में वाटर यूज होता है तो ये वाटर टेस्टिंग रिपोर्ट मांग लेते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि वाटर टेस्टिंग रिपोर्ट आपके वर्क पे एप्लीकेबल नहीं है, आपका काम वाटर फ्री है, जैसे कि आपकी मैदा की प्रोसेसिंग यूनिट है, अब उसके अंदर पानी का तो काम कुछ भी होता नहीं है, तो आप सिंपल इसके अंदर दस रुपए के स्टैम्प पेपर पे डिक्लेरेशन अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज अगर आपके पास डायरेक्टर हैं, प्रोपराइटर हैं या पार्टनर हैं, उन सबकी फोटोज आईडी सेल्फ सर्टिफाइड करके कलर कॉपी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। इसके अलावा जितना भी आपका आप यहाँ पे एड्रेस प्रूफ के लिए आप अपनी सेल डीड लगा सकते हो, रेंट एग्रीमेंट, इलेक्ट्रिसिटी बिल में से कुछ भी लगा सकते हो। अगर इलेक्ट्रिसिटी बिल आपके नाम पे नहीं है तो इलेक्ट्रिसिटी बिल के साथ रेंट एग्रीमेंट या एनओसी यहाँ पे मेंशन आपको करना पड़ेगा। गाइज अगर आपका प्रोपराइटरशिप है तो सेल्फ डिक्लेरेशन आती है, एक सेल्फ डिक्लेरेशन आपको अपलोड करना होगा। यहाँ से आप सैंपल डॉक्यूमेंट ले सकते हैं, तो ये सेल्फ डिक्लेरेशन यहाँ पे दिखा देता है आपको। ये सेल्फ डिक्लेरेशन प्रोपराइटरशिप की है, आप यहाँ से जाके इसको आ, प्रिंट कर सकते हैं। इसके अंदर डिटेल मेंशन करके इसको place, date, sign, name, address, contact number डाल के स्टैंप एंड साइन यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आपने पार्टनरशिप फर्म बना रखी है तो पार्टनरशिप डीड अपलोड कीजिए। अगर आपने कंपनी बना रखी है तो कंपनी में आप सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन का पेज, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो एमओए होता है उसका फर्स्ट पेज और उसका वो वाला पेज जिसके अंदर शेयर कैपिटल मेंशन होती है जिस जिसके नाम पे है, वो तीन पेज आप अपलोड कीजिए यहाँ पे। और यहाँ तीन फाइल आपको अपलोड करनी है, इसकी भी लिमिट होती है तो आपको केवल तीन पेजेस अपलोड करने हैं। Form nine nomination of the person, इसका आपको सैंपल डॉक्यूमेंट इंग्लिश में निकालना है। इसको प्रिंट आउट करके आप इसके अंदर अपने एस्टैब्लिशमेंट का नेम लिखिए, साइन करवाइए पर्सन के, और इसके अंदर प्लेस, डेट और यहाँ पे कंपनी का नाम मेंशन करके यहाँ पे स्टैंप एंड साइन इसको करा दीजिए। सो गाइस रिकॉल प्लान क्या होता है? रिकॉल प्लान होता है कि आप एक मैन्युफैक्चरर हो, आपने मार्केट में अपने प्रोडक्ट उतारे हुए हैं, अगर उस प्रोडक्ट की एक्सपायरी सिक्स मंथ है, अब वो ऑल ओवर इंडिया फैले हुए हैं प्रोडक्ट और वो एक्सपायर हो जाता है माल, तो आप उसको अपनी यूनिट तक कैसे मंगाओगे, इसको आप रिटर्न में देना होता है। सो रिकॉल प्लान का इन्होंने यहाँ पे आपको एक सैंपल दे रखा है, इसको आपको बना के अपलोड करना पड़ेगा। इसके अलावा गाइस प्रोडक्शन यूनिट के फोटोग्राफ ये मांगते हैं। फोटोग्राफ में मेनली आप एंट्रेंस दिखा सकते हो, हाँ, जितनी भी स्टोरेज यूनिट है वो दिखा सकते हो, जितनी भी मशीनरी जहाँ पे लगी हुई है वो सारी मेंशन यहाँ पे कर सकते हो। सो गाइस ये सब हमने बात करी मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स की। इसके अलावा कुछ अदर डॉक्यूमेंट्स भी आपके उस ऊपर लग सकते हैं, जैसे अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो सेल्फ डिक्लेरेशन लगानी है, राइट। सो ये सब आप बहुत डिटेल में जाके देखना पड़ेगा आपको, राइट। वाटर टेस्टिंग रिपोर्ट अगर आपको करानी है आप यहाँ पे भी अपलोड कर सकते हो। लोकल बॉडीज से कोई एनओसी लेनी है, जैसे मीट प्रोसेसिंग यूनिट में आपको म्यूनिसिपैलिटी बॉडीज की एनओसी एक्वायर करनी पड़ती है, सो आप वो एनओसी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। उसके अलावा गाइस डिक्लेरेशन करके अगर आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करोगे तो आपका पेमेंट का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। जो आपकी पेमेंट आपको पहले पेज पे दिखाई दी थी फाइव थाउजेंड प्लस जीएसटी की, सो वो पेमेंट आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी। एटीन परसेंट जीएसटी इसके अंदर अप्लाई होगा। अगर आप अपना जीएसटी नंबर यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, कर देते हो, तो जीएसटी नंबर आपने जो जीएसटी पे किया है अपने इनवॉइस पे वो आप क्लेम कर पाओगे।
अदरवाइज आप वो क्लेम नहीं कर पाओगे, आपको मेंशन यहाँ पे करना ही पड़ेगा। सो गाइज ये था Manufacturing Unit को अप्लाई करने का एक तरीका। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Tax Advisory से रिलेटेड लिंक्स मिल जाएंगे हमसे कांटेक्ट करने के लिए। अगर आपको कोई भी कंसल्टेंसी चाहिए Food License के लिए, सो ये हमारी कंपनी आपको सर्विसेज ऑफर करती है Food License की ऑल तरीके की, ऑल ओवर इंडिया। अगर आप आ, इंडिया में कहीं से भी लाइसेंस एक्वायर करना चाहते हैं Food License का, सो Tax Advisory आपकी हेल्प कर सकती है स्टेट लाइसेंस एक्वायर करने में, central License या basic रजिस्ट्रेशन एक्वायर करने में आपकी हेल्प कर सकती है, राइट। सो ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं आपको प्रिपेयर कराने के लिए। जितने भी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट यहाँ पे इन्होंने मेंशन करी हुई है, हम आपकी यहाँ पे हेल्प कर सकते हैं। So guys thank you very much. I hope कि आपको बहुत अच्छे से मैंने डिटेल में समझाई है सारी चीजें और आपको सारी चीजें समझ में आई हों। अगर आपकी फिर भी क्वेरी रह जाती है, कोई आपको आ, कुछ क्वेरी आपको करनी है या आपका क्लियर नहीं हो रहा है कोई डाउट, सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कॉन्टैक्ट अस का लिंक मिलेगा और आप मेरी टीम से कनेक्ट कर सकते हो। Thank you so much guys बने रहने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।